नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Swapnil Sagar Jain Niramay homeopathy के अपने इस YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं sprain यानी कि मोच के बारे में। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि मोच क्या है, ये कैसे हो जाती है और किन होम्योपैथिक दवाओं से हम sprain यानी कि मोच को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, sprain यानी कि मोच को टॉर्न लिगामेंट भी कहते हैं। लिगामेंट हमारी बॉडी में दो हड्डियों को आपस में जोड़ने वाले फाइब्रस टिश्यू को कहा जाता है। जब उस लिगामेंट में किसी भी प्रकार की कोई इंजुरी हो जाती है जिसके कारण वो लिगामेंट रप्चर हो जाता है, तब उस कंडीशन को sprain या मोच कहा जाता है। उस लिगामेंट को ये इंजुरी या ये ट्रॉमा किसी भी कारण से हो सकता है, या तो वो वॉकिंग करते टाइम हो सकता है, अनइवन सरफेस, या फिर उस जॉइंट की फंक्शनल रेंज से ज़्यादा यदि उसमें कोई मोशन होता है तब भी वहां पर जो लिगामेंट होता है वो डैमेज हो सकता है। ज़्यादातर जो मोच होती है वो माइनर इंजुरी होती है और 2-3 दिन या 4-5 दिन में अपने आप ठीक हो जाती है। लेकिन कभी कभी वहां पर जो लिगामेंट होता है वो बहुत ज़्यादा रप्चर हो जाता है, बहुत ज़्यादा उसमें डैमेज हो जाता है, तब उस कंडीशन में वहां पर मेजर इंजुरी हो जाती है और कई बार उसका सर्जिकल फिक्सेशन भी करना पड़ सकता है। लेकिन sprain माइनर हो या मेजर हो, हम होम्योपैथिक दवाओं से उसको पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं मोच के साइन और सिम्टम्स के बारे में। तो इसमें सबसे कॉमन जो सिम्टम है वो है दर्द। पेशेंट को बहुत ज़्यादा दर्द होता है। उसके बाद अगला सिम्टम आता है स्वेलिंग। sprain जिस हिस्से में हो जाती है यानी कि मोच जिस हिस्से में आ जाती है वहां पर आसपास बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो जाती है, उसमें बहुत ज़्यादा सूजन आ जाती है। इसके बाद अगला सिम्टम है ब्रूजिंग। ब्रूजिंग का मतलब होता है कि जिस हिस्से में मोच आई है उस हिस्से में स्किन के नीचे की जो कैपिलरीज होती हैं वो बर्स्ट हो जाती हैं और वहां पर एक हल्का नीला निशान पड़ जाता है क्योंकि वहां पर ब्लड जो है वो इकट्ठा हो जाता है। जहां पर मोच आ जाती है उस हिस्से की मूवेबिलिटी जो होती है, उस जॉइंट की मूवेबिलिटी जो होती है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है और उस एक्सट्रीमिटी को यानी कि चाहे वो हाथ में हो मोच या पैर में हो, उसको यूज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। यही मेन साइंस और सिम्टम्स किसी भी मोच में पाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं sprain यानी कि मोच के कॉजेज के बारे में कि किन कारणों से पेशेंट में, किसी भी व्यक्ति में मोच आ सकती है। तो इसमें बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति अनइवन सरफेस पर चलता है तो उससे हो सकता है कि उसके एंकल में मोच आ जाए। यदि कोई एथलीट है, वो बहुत ज़्यादा दौड़ लगा रहा है और दौड़ते समय उसका पैर यदि ऊंचा नीचा सरफेस पर रखा जाता है या फिर वो कोई एक्सरसाइज कर रहा है, उस दौरान भी उसको मोच आ सकती है। इसके बाद गिरने के कारण भी कई लोगों में मोच आ जाती है। मान लीजिए कोई पेशेंट है, कोई व्यक्ति है, यदि वो कहीं गिर जाता है और वो अपने हाथ को एकदम से ज़मीन पर या कहीं किसी दीवार पर एकदम से रोकने की कोशिश करता है, तब उसका हाथ मुड़ जाने के कारण भी वहां पर रिस्ट में sprain आ सकती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं sprain यानी कि मोच के ट्रीटमेंट के बारे में। तो होम्योपैथिक दवाओं के साथ साथ मैं आपको कुछ और ऐसी चीजें बताता हूं जिनका हमें उपयोग करना चाहिए जिससे कि हम sprain को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। ये बहुत कॉमन चीजें हैं और किसी भी प्रकार की इंजरी में इनको यूज किया जाता है। आपको मैं चार वर्ड बताता हूं, आपको वो वर्ड याद रखना है, RICE यानी कि राइस। तो सबसे पहला इसमें है R, R for rest. जब भी किसी पेशेंट को मोच आ जाती है, उसको कोई इंजरी हो जाती है, वहां पर लिगामेंट में चाहे फर्स्ट डिग्री sprain हो, सेकंड डिग्री sprain हो या थर्ड डिग्री sprain हो, सबसे जो इंपॉर्टेंट ट्रीटमेंट है वो है रेस्ट। इसके बाद आता है आई, I for ice. यदि किसी भी पेशेंट को sprain आ जाती है, मोच आ जाती है, तो हमें सबसे पहले वहां पर आइस अप्लाई करना चाहिए ताकि उस हिस्से की या उस जॉइंट की स्वेलिंग को कम किया जा सके। तीसरे नंबर पर आता है कंप्रेशन। जिस भी हिस्से में या जिस भी जॉइंट में मोच आई है उस जॉइंट पे अच्छे से ड्रेसिंग कर देना चाहिए या बैंडेज लगा देना चाहिए ताकि उस जॉइंट को इमोबिलाइज किया जा सके। मोच वाले हिस्से पर बैंडेज बांधते समय हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि जिस हिस्से में, जॉइंट के जिस हिस्से में चोट लगी है उसके फार एंड पर हमें प्रेशर ज्यादा लगाना चाहिए और हार्ट की तरफ यानी कि जो हार्ट का जो डायरेक्शन है उस दिशा में हमें प्रेशर थोड़ा सा कम रखना चाहिए ताकि जो एक्स्ट्रा फ्लूइड जो वहां पर इकट्ठा हो जाता है वो वापस ब्लड स्ट्रीम में शामिल हो सके। और इसके साथ साथ कंप्रेशन ऐसा नहीं होना चाहिए कि उससे अफेक्टेड एक्सट्रीमिटी का जो ब्लड सर्कुलेशन है या जॉइंट का जो सर्कुलेशन है, ब्लड सर्कुलेशन, वो रुक जाए। और अगला पॉइंट है एलिवेशन। एलिवेशन यानी कि जिस हिस्से में, जिस जॉइंट में स्वेलिंग आई है, यदि वो लोअर एक्सट्रीमिटी है चाहे वो अपर एक्सट्रीमिटी है, यानी कि या फिर वो पैरों में आई हो या फिर वो हाथ में हो, तो हमें उस हिस्से को थोड़ा सा सामान्य शरीर के मुकाबले ऊंचा उठाकर रखना चाहिए। एलिवेशन करने से स्वेलिंग में बहुत कमी आती है। दोस्तों, अब मैं आपको एक ऐसा कॉम्बिनेशन बताता हूं जिसका उपयोग जब हम पेशेंट के सिम्टम से मैच करने वाली उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन के साथ करते हैं, यानी कि जो भी मेडिसिन मैंने अभी आपको बताई हैं, सिम्फाइटम, रूटा, रस्टॉक्स, ब्राइनिया, इनके जिससे भी सिम्टम उस पेशेंट से मैच कर रहे हों, जब हम उस मेडिसिन के साथ इस कॉम्बिनेशन का उपयोग करते हैं तब sprain के सभी केसेस पूरी सफलता के साथ क्योर किए जा सकते हैं। इस कॉम्बिनेशन में आपको दो मेडिसिन लेकर आना है, आर्निका और रूटा। आर्निका हमें 30 पोटेंसी में लेकर आना है, इसकी दो दो बूंद दिन में 3 बार एक चम्मच पानी में मिलाकर पीना है। और रूटा का मदर टिंचर हमको लेकर आना है, इसकी 5-5 बूंद एक कप या आधे कप पानी में मिलाकर दिन में 3 बार हमें पीना है। इन दोनों दवाओं के साथ साथ हमें रैकबैग कंपनी का एक पेटेंट प्रोडक्ट आता है जिसको R55 बोला जाता है। ये sprain के लिए या किसी भी प्रकार की इंजरी के लिए यूज होने वाला एक प्रोडक्ट है। इसकी 10-10 बूंद दिन में 3 बार आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पीना चाहिए। यदि किसी पेशेंट को बहुत ज्यादा तकलीफ है, बहुत ज्यादा दर्द है उसकी मोच के कारण, तब रैकबैग का ही R81 drop आता है, उसकी 10-10 बूंद दिन में 3 बार आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पीने से दर्द में काफ़ी कमी आती है। आगे की वीडियोस में हम बात करेंगे कुछ और नई बीमारियों और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।